विभिन्न वस्तुओं में से कुछ अथवा सभी वस्तुओं लेकर बने संचयों की संख्या ग्याद करना। प्रत्येक वस्तु को संचय में लेने के दो तरीके हैं, या तो वस्तु ली जाए या ना ली जाए। अतह N वस्तूओं को लेने के तरीके बराबर 2 गुना 2 गुना 2 ये N बार जाएगा तो इसे हम लिख सकते हैं 2 का घात N इसमें वह तरीका भी सामिल है जिसमें कोई भी वस्तू ना ली गई हो अतह अभिष्ट संचयों की संख्या बराबर 2 का घात N रिन एक संचयों की संख्या दूसरी विधी से भी ग्यात की जा सकती है N वस्तूओं में से एक वस्तूओं को चुनने के तरीके बराबर NC1 होगा इसी तरीके से N वस्तूओं में से दो वस्तूओं को चुनने के तरीके बराबर NC2 N वस्तुओं में से 3 वस्तुओं को चुनने के तरीके Nc3 और इसी प्रकार N वस्तुओं में से N वस्तुओं को चुनने के तरीके बराबर Ncn अतह अभिष्ट समपूर्ण संचयों की संख्या इन सब का हम योग लिखेंगे Nc1 प्लस Nc2 प्लस Nc3 अप टू Ncn तो इस पस्ट है कि n c 1 प्लस n c 2 प्लस n c 3 अप टू n c n इक्वल टू 2 का पावर n माइनस 1 इसका उप्योग हम प्रश्णों को हल करने के लिए आगे करेंगे P प्लस Q प्लस R वस्तुवों में से P वस्तुवें समान एक प्रकार की Q वस्तुवें समान दूसरे प्रकार की तथा R वस्तुवें समान तीसरे प्रकार की हो तो उन में से एक अधिक वस्तुवें लेने पर संचयों की संख्या व्याद करने P वस्तुवों में से 0 या 1 या 2 या 3 या फिर P वस्तुवें चुनी जा सकती है इस प्रकार P समान वस्तुओं को चुनने के तरीके वराबर P प्लस 1 और इसी प्रकार Q समान वस्तुओं को चुनने के प्रकार ये Q प्लस 1 होगा तथा R समान वस्तुओं को चुनने के R प्लस 1 तरीके होंगे इसलिए सभी वस्तुओं को चुनने के तरीके बराबर P plus1 into Q plus1 into R plus1 परन्तु इसमें वह तरीका भी सामिल है जिसमें कोई भी वस्तु ना चुनी गई हो अतह अभिश्ड संचैयों की संख्या बराबर P plus 1 into Q plus 1 into R plus 1 minus 1 इससे एक उप्रप्रमय बनेगा यदि P प्लस Q प्लस R वस्तूव में P वस्तूवे समान एक प्रकार की Q वस्तूवे समान दूसरे प्रकार की तथा सेस R वस्तूवे विभिन्न हो तो संचैयों की संख्या वराबर P प्लस 1 इंटू Q प्लस 1 इंटू 2 का पावर R देखते हैं इससे सम्मंधित प्रशन इसमें पहला प्रशन दिया गया है कि मेरे सात मित्र हैं? । उन्हें कितने प्रकार से चायपाल्टी में आमंत्रित कर सकता हूं? तो यहाँ पर अलग-अलग स्थितियां हो सकती है तो पहले सिति है कि साथ में एक को बुलाया जाए दूसरी सिति साथ में दो को बुलाया जाए तीसरी सिति साथ में तीन को चौथी सिति साथ में चार को पांचवी सिति साथ में पांच को और छटवी स्थिती साथ में छे को और साथवी स्थिती सभी को बुलाया जाए तो इन सब का हम योग करेंगे और हमें वह उत्तर प्राप्त हो जाएगा तो इसे हम लिखेंगे कि चाय पार्टी में आमंत्रित करने के अभिष्ट प्रकार तो यह आपको मिल दाएगा 7C1 प्लस 7C2 प्लस 7C3 प्लस 7C4 प्लस 7C5 प्लस 7C6 और प्लस 7C7 साथ में एक को बुलाना, साथ में दो को, साथ में तीन को, साथ में चार को, साथ में पांच को, साथ में छे को और साथ में साथ को बुलाने के प्रकार तो इस प्रकार थोड़े दिर पहले हम लोगों ने इससे सम्मंदित शूत्र देखा था इसको हम लोग 2 का घात 7 और रिन एक लिक करके हल कर सकते हैं और इसको जब आप सरल करेंगे तो 2 का घात 7 आपको मिल जाएगा 128 और इसमें एक घटा देंगे तो आपको मिल जाएगा 127 और यही इस प्रश्ण का उत्तर है जो हमें ग्याद करना था अगला प्रश्ण है कि 5 अमरूद, 3 सेब तथा 4 आमों में से कितने विभिन ढंगों से फल चुने जा सकते हैं अब इस्थिती यह हो सकती है कि 5 अमरूदों में से 1, 2, 3, 4, 5 को चुना जाए या फिर एक इस्थिती ऐसी भी हो सकती है जब किसी को ना चुना जाए तो इस प्रकार अमरूदों के चैन के जो प्रकार होगा वह 5 और 1 अर्था 5 धन 1 बराबर 6 इसी प्रकार सेब को और आमो को भी चैन करने के प्रकार तो सेब में 3 धन 1 चार प्रकार और आमो को 4 धन 1 बराबर 5 प्रकार से चुन सकते हैं और इन सब का हम गुणा कर देंगे और अंत में एक घटाएंगे क्योंकि एक ऐसी सित्य आ रही है जिसमें किसी भी फल को नहीं चुनना जाएगा लेकिन प्रश्ण में कहा गया है कि फलों को चुनना ही है तो इसको घटाएंगे तो हमें अभिष्ट उत्तर प्राप्त हो जाएगा चलिए तो इसे हम लिखेंगे कि पाँच अमरूदों में से एक दो तीन चार पाँच अमरूद तथा कोई भी अमरूद नहीं चुना जा सकता है इस प्रकार पाँच अमरूदों में से अमरूद चुनने के प्रकार तो यह हो जाएगा पाँच धन एक इसी प्रकार इसी प्रकार तीन सेबों में से सेब चुनने के प्रकार बराबर तीन धन एक यह चार और यह च्छे और चार आमों में से आम चुनने के प्रकार तो चार में एक को जोड़ दीजे आपको मिल दाएगा पाँच इस प्रकार संख्या में कितने ही फल चुनने के प्रकार इसका मतलब यह कि सभी का हम गुणा कर देंगे चार गुणित पाँच सरल करेंगे तो आजाएगा एक सो बीस लेकिन इस इस्तिती में एक ऐसी स्थिती भी है जब एक भी फल ना चुना जाए इसलिए उस प्रकार अभिष्ट जो प्रकार हमें पूछा गया है उसमें हम एक सो बीस में एक को घटा देंगे तो आपको मिल जाएगा एक सो उननिस और यही इस प्रश्ण का उत्तर है अगला प्रश्ण है कि पांच आम और चार अमरूदों में से कितने विभिन ढ़ंगों से फल चुने जा सकते हैं जबकि प्रत्य प्रकार का कम से कम एक फल लेना अनिवार्य है तो पांच आमों में से कम से कम एक आम चुनना है एक दो तीन चार पांच पांच के पांच भी चुनने जा सकते हैं और इसी प्रकार छै अमरूदों में से कम से कम एक अमरूद चुनने के प्रकार निकालेंगे और दोनों का हम गुणा कर देंगे तो हमें अभिष्ट प्रकार मिल जाएगा, तो चलिए, इसको हम लिखेंगे कि पांच आमों में से कम से कम एक आम चुनने के प्रकार या चुनने के ढंग, यह जाएगा 5C1, 5C2, 5C3, 5C4 और 5C5, इसको हम लिख सकते हैं दो का घात पांच, रिन एक और इसी प्रकार 6 अमरूदों में से कम से कम एक अमरूद चुनना ही है, तो चुनने के ढंग, हम इसको लिख सकते हैं, 6C1, 6C2, 6C3, 6C4, 6C5 और अंत में 6C6, इसको लिखा जा सकता है, दो का घात 6 रिन एक, और अभिष्ट प्रकार जो हमें निकालना है, वो निकालने के लिए हम दोनों को गुना कर देंगे, दो का घात 5 रिन एक गुना, दो का घात 6 रिन एक, सरल करने पर आपको मिल जाएगा, 31 गुना 63, सौल करेंगे तो मिल जाएगा, एक हजार नौसो तिरपन, और यही इस प्रश्ण का उत्तर है, प्रश्ण दिया गया है कि निमन के कितने गुनंडखंड हो सकते हैं, इसमें पहला प्रश्ण है, दो सो चप्पन, अब यह जो दो सो चप्पन है, इसका हमें गुनंडखंड पहले करना होगा, और इसी जब आप सरल करेंगे, तो दो गुना 2, इस प्रकार आप इसको आठ बार लिख सकते हैं, यहां से यहां चार बार और यहां से चार बार, इसका मतलब है कि दो का घात 8, यहां दो आठ बार आया है, अतह कुल गुनंखंडो की जो संख्या होगी, इस संख्या में एक को जोड़ देंगे, तो आठ और एक नौ, और इस उत्तर में, या संख्या में, एक और दो सो चपन भी शामिल है, इसी प्रकार इसमें जो दूसरा प्रश्न दिया गया है, चौदा हजार चार सो, तो यह जो चौदा हजार चार सो है, इसको जब आप गुनंखंड करेंगे, तो दो का गहात छे, तीन का गहात दो, और पांच का गहात दो आप लिख सकते हैं, इसमें जो दो है या छे बार आया है, तीन है वह दो बार आया है, और पांच दो है या दो बार आया है, तो कुल गुनंखंडो की संख्या, तो 6 में एक जोड़ेंगे 6 में एक जोड़ेंगे 2 में भी एक जोड़ेंगे और फिर 2 में एक जोड़ेंगे तो 6 एक 7 2 एक 3 और 2 एक 3 3 तीन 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 नौ सत्य तीर सट तो यह तीर सट उभैनिष्ट या उपर्युक्त गुणनखंडों की संख्या है 63 अभिष्ट गुणनखंडों की संख्या है और इस संख्या में एक और 14400 भी शामिल है और यही इस प्रश्न का उत्तर है जो हमें ग्यात करना था